गाइस, मेरा नाम तो आप सब देख रहे हो आप ही के चैनल diptanu shil को। दोस्तों आप लोगों का भर भर के क्वेश्चन आ रहा है, क्या ऑटो जनरेटेड इमेजेस अगर हम लोग हमारे Facebook पेज पे डालेंगे या फिर ऑटो जनरेटेड रील्स हम हमारे Facebook पेज पे डालेंगे या फिर ऑटो जनरेटेड वीडियो अगर हम लोग हमारे Facebook पेज पे डालेंगे, यानी कि AI generated content in short अगर हम लोग हमारे Facebook पेज पे डालेंगे तो क्या वो Facebook के पॉलिसी को उल्लंघन करता है, क्या वो कंटेंट Facebook का पॉलिसी का पालन करते हुए monetization एलिजिबल है या नहीं है? सर ये बताइए, कहीं आगे चल के हमारा पेज monetization बंद तो नहीं हो जाएगा, क्या होगा ऑटो जनरेटेड कंटेंट का फ्यूचर? तो आज के इस वीडियो पे मैं आप लोगों को एक प्रॉपर गाइड देने वाला हूं जिसको आप लोगों को एज ए क्रिएटर समझना बहुत ज़रूरी है अगर आप चाहते हो ऑटो जनरेटेड कंटेंट को लेके काम करने के लिए आगे, यानी कि एआई ड्रिवन। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इमेजेस Facebook के ऑफिशियल वेबसाइट पे डाला हुआ है। ये सारे के सारे ऑटो जनरेटेड यानी कि AI-generated content है। यहाँ पे आप देख सकते हो made with AI, made with AI, made with AI लिखा हुआ है। इसका पीछे का कारण यह है कि Facebook कहा है हाँ आप लोग जो है AI-generated content डाल सकते हो Facebook पेज पे, मगर वहाँ पे आप लोगों को मेंशन करना पड़ेगा कि वो कंटेंट made with AI है। और ये ऑप्शन अभी आप लोगों को मोबाइल यूजर्स को दिखने के लिए मिल रहा है जब भी आप कोई भी कंटेंट पोस्ट करने जाते हो, वो भले रील्स हो, भले वीडियो हो, भले आपका इमेज हो। मगर यहाँ पे जो मेन क्वेश्चन अराइज हो रहा है आप लोगों के मन में वो है कि हाँ made with AI हम लोग करके डाल देंगे, मगर हमारा जो मेन दिक्कत है या मेन डाउट है वो है क्या वो कंटेंट Facebook के पॉलिसी को पालन करते हुए एलिजिबल है monetization के लिए, क्या आगे चल के हमारे monetization पे कोई इशू तो नहीं आ जाएगा AI-generated content के वजह से? तो ये क्वेश्चन का आंसर मैं भी बहुत research किया, तो चलिए वो research, वो सारे डेटा आप लोगों से शेयर करता हूँ। इसके लिए मैं चला जाऊंगा मेरे व्हाट्सएप पे। जैसे ही व्हाट्सएप पे आया आप लोग सोच रहे होंगे अब व्हाट्सएप पे क्यों लेके आया हूँ, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो थोड़ा ऊपर लोगों के साथ मेटा एआई। दोस्तों ये जो मेटा एआई है दरअसल ये लम्हा है, लम्हा यानी कि Facebook के द्वारा बनाया हुआ एक मशीन लर्निंग जो कि एडुकेशनल पर्पस बनाया गया है। आप कह सकते हो ये चैट जीपीटी के जैसा ही एक ऑल्टरनेटिव सोल्यूशन Facebook प्लेटफॉर्म पे, Instagram प्लेटफॉर्म पे या फिर व्हाट्सएप प्लेटफॉर्म पे आपको दिखने के लिए मिल सकता है। ये अभी इनवाइट ओनली है, तो हो सकता है आपको मिला हो, हो सकता है नहीं मिला हो। मुझे ये अभी व्हाट्सएप पे मिला है, इसीलिए मैंने व्हाट्सएप पे इसको यूज़ किया और वो भी यूज़ किया आप लोगों के लिए, क्योंकि Facebook का कहना है ये प्रोडक्ट आप लोगों को बेटर एडुकेट करेगा। मैंने यहाँ पे सीधा-सीधा पूछ डाला मेरा क्वेश्चन जो कि आप लोगों के द्वारा पूछा गया मुझे।
AI generated content is not eligible for Facebook partner program, ये मैंने पूछा। यहाँ पे आप देख सकते हो जो मेटा एआई है, जो Facebook का ही प्रोडक्ट है, उसने क्या रेस्पॉन्स किया। Yes that correct, according to Facebook updated policy AI generated content may not be eligible, may not के बोल रहा है कि may not be eligible through Facebook partner monetization program. Facebook का कहना है, या फिर आप कह सकते हो मेटा एआई का कहना है कि अगर AI-generated content आप क्रिएट करते हो तो वो monetization के लिए एलिजिबल नहीं है। और यहाँ पे कह दिया गया है कौन सा कौन सा टूल है जो एलिजिबल नहीं होगा। Facebook एड ब्रेक जो कि वीडियो monetization पे आता है, Facebook स्टार जो कि वर्चुअल गिफ्ट पे आता है, Facebook एफिलेट जो कि एफिलेट मार्केटिंग पे आता है, Facebook ब्रांड कोलाब मैनेजर जो कि इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग में आता है, और last but not the least Facebook live ad जो कि लाइव स्ट्रीमिंग monetization पे आता है। यहाँ पे रील्स का जिक्र नहीं किया गया, यहाँ पे बोनस का जिक्र नहीं किया गया। हाँ जी, आप सही समझे, परफॉर्मेंस बोनस। तो ये दो गुड आप पॉजिटिव कह सकते हो वे है कि यहाँ पे दो टूल ऐसा जो कि सबसे ज़्यादा AI-generated content के लिए यूज होता है, मगर उसका मेंशन यहाँ पे नहीं किया गया। अब आगे चल के समझता हूँ चीज। Facebook aim to promote transparency and authenticity in user-generated content and this policy change is likely intend to, ये तीन चीज़ों के ऊपर बोला गया है, आपको ध्यान रखना है अगर आप AI-generated content क्रिएट करते हो। पहला, distinguish AI-generated content from human-created content. तो ये डिस्टिंग्विश करना ही है आपको एज ए क्रिएटर अगर आप AI-generated content use करते हो। Ensure compliance with copyright and intellectual property law. अगर आप AI-generated content बनाते हो तो copyright and intellectual property law को पालन करते हुए AI-generated content बनाना। ऐसा ना हो कि वो जो AI-generated content आप बना रहे हो वो कॉपीराइटेड है या फिर intellectual property law को वायलेट करता है। ऐसा AI कंटेंट आपको बनाना नहीं है प्लेटफॉर्म पे, ये बात आपको याद रखना है। और बोला है maintain the trust and safety of Facebook user community, यानी कि community स्टैंडर्ड का उल्लंघन नहीं करना है। भले आप AI-generated content बनाओ, इसका मतलब ये नहीं कि Facebook का जो community गाइडलाइन है उसको उल्लंघन करके आप कंटेंट बनाओगे। तो ये तीन चीज़ का ध्यान रखते हुए आपको AI-generated content क्रिएट करना है। अब बात ये आता है कि ये तो भाई आपने बता दिया, हमने पूछा AI-generated content monetize होगा कि नहीं होगा, तो आपने बता दिया सीधा सीधा नहीं होगा, एलिजिबल नहीं है। और यहाँ पे बोल दिया कि अगर AI-generated content डालना है तो इन तीन चीज़ों का आपको ध्यान रखना। अब मैंने तो सीधा सीधा मेटा एआई से क्वेश्चन पूछा कि ये आपको कैसे कंफर्म हो कि नहीं है, तो यहाँ पे मैंने बोला can you give me website it mention, ये जो आप बोल रहे हो चीजें ये कौन सा वेबसाइट पे मेंशन है, क्या Facebook के ऑफिशियल वेबसाइट पे ये मेंशन है? तो इन लोगों का जो रेस्पॉन्स आया है वो वेबसाइट Facebook के ऑफिशियल वेबसाइट नहीं। तो मैंने इनको साफ-साफ पूछा is there any official declaration of AI-generated content may not be eligible for monetization through Facebook partner program. कोई ऑफिशियल जानकारी है, declaration है, ऑफिशियली दिया गया। अब देखो मेटा एआई क्या कह रहा है। तो मेटा एआई बोला I am sorry, I could not find any official declaration of Facebook that AI generated content may not be eligible for monetization through Facebook partner program. तो यहाँ पे मैंने मतलब सॉरी भी बोल दिया है और बोल भी दिया है कि ये नॉट एलिजिबल है, ये कहीं पे भी कोई ऑफिशियल वेबसाइट पे लिखा नहीं गया। तो मैंने फिर इन लोगों को पूछा, then how come you tell AI generated content may not be eligible for monetization through Facebook partner program, कैसे आप लोग कह रहे हो? उसके बाद मेटा एआई ने यानी कि Facebook के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट ने मुझसे माफी मांगा है। आप देखो यहाँ पे बोल रहा है I apologise for the mistake. तो ये जो मिस्टेक हुआ है इसके लिए माफी मांग रहा है, उनके पास ऐसा कोई क्लियरिफिकेशन नहीं है। तो मैंने इन लोगों को फिर कुछ नहीं पूछा, सिर्फ यहाँ पे इन लोगों ने लिखा है thank you for pointing out my mistake and please let me know if you have any further question. मेरा तो एक ही क्वेश्चन था, वो मैंने फिर से दोबारा पूछा कि I need to know AI generated content may not be eligible for monetization via Facebook partner program. तो इन लोगों ने बोला I could not find any information regarding suggesting that AI content may not be eligible for partner monetization program. तो यहाँ पे आप लोगों के लिए पूरा पूरा होप जो है वो जीवित रहा है। हाँ जी, जो लोग सोच रहे हो AI जनरेट कंटेंट क्रिएट करके पैसा कमाने के लिए, उन लोगों के लिए एकदम पॉजिटिव होप है, क्योंकि Facebook ने कहीं पे भी, Facebook के जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट है मेटा एआई, उसने आप अगर AI generated content डालोगे पेज पे तो वो मोनेटाइज नहीं हो, उल्टा मुझसे माफी मांग। तो दोस्तों ये यहाँ से मैंने वैलिडेट किया है और उसके बाद दोस्तों मैंने थोड़ा सा और वैलिडेशन के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पे आके भी देखा, तो ये जो फीचर है जहाँ पे मैं कह रहा हूँ आप लोगों को कि AI जनरेटेड लेबल लगाना है, जब भी आप पोस्ट करने जाओगे तो वहाँ पे टोगल ऑन करने का ऑप्शन रहता है कि आपका कंटेंट AI जनरेटेड है कि नहीं, वो आपको अभी सिर्फ और सिर्फ मोबाइल डिवाइस पे दिखने के लिए मिलेगा। तो एंड्रॉयड और आईओएस के लिए ये अवेलेबल है, आपको कंप्यूटर पे दिखने के लिए नहीं मिलेगा। और जब मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो मैंने ये सब चीज़ें पढ़ के देखा तो मुझे ये पता चला कि आप लोग AI generated content use तो कर सकते हो, मगर आपको लेबल करना पड़ेगा, यानी कि टोगल ऑन करके बताना पड़ेगा Facebook को कि हाँ ये कंटेंट मैं AI जनरेटेड बना रहा हूँ। अगर नहीं बताओगे तो हो सकता है कि Facebook का जो एआई है वो डिटेक्ट करेगा और फिर आपको पेनालाइज भी कर सकता है, या फिर वो ऑटोमेटिक लेबल प्लेस कर देगा।
बाकी अगर आप फिर व्हाट्सएप पे मैंने जो चैट किया उस हिसाब से देखोगे तो यहाँ पे सीधा-सीधा मुझे जो पता चल रहा है और आप लोगों को भी ये जानकारी जानना ज़रूरी है, वो है कि अगर आप AI generated content create करते हो Facebook प्लेटफॉर्म पे तो आपको डिक्लेयर करना पड़ेगा made with AI toggle on करके। दूसरा, कंटेंट पे आपका जो मतलब, जो भी आप कंटेंट डाल रहे हो उस पे आपको ये ध्यान रखना है कि कोई भी intellectual property law का उल्लंघन ना हो और कंटेंट जो है 100% ओरिजिनली क्रिएट किया गया AI कंटेंट हो। और तीसरा जो चीज़ याद रखना है वो है कि आपका मतलब वो ट्रांसपेरेंट कंटेंट हो, उस पे आप कोई भी फॉल्स चीज़ें ना पेश कर। जैसे कुछ दिन पहले हीरोइन का फेस लगा के एआई जो डीप फेक वीडियो बनाया गया है एआई से, वैसा काम आप ना कर दो। वो सब नहीं करोगे और आप ये चीज़ों को पालन करते हुए काम करोगे और साथ पे Facebook का कम्युनिटी गाइडलाइन का ख्याल रखोगे तो 100% आप AI कंटेंट जनरेट करके भी पैसा कमा सकते हो Facebook पेज के द्वारा। यहाँ पे आपको कोई पाबंदी नहीं है, क्योंकि आप लोग बहुत ही ज़्यादा मतलब स्ट्रेंज क्वेश्चन इस पे पूछ रहे थे कि फ्लैग तो नहीं हो जाएगा, कहीं पॉलिसी इशू तो नहीं आ जाएगा, पेज डिसेबल तो नहीं हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे कहना चाहूँगा, अगर पॉलिसी गाइडलाइन रूल्स को पालन करते हुए AI generated content create करके आप काम करोगे तो उस पर आप नहीं फंसोगे। बाकी अगर आप कम्युनिटी गाइडलाइंस के खिलाफ जाके करोगे, फॉल्स डीपफेक एआई कंटेंट डालोगे या फिर कोई भी जाति धर्म को आप लोग टारगेट करके एआई कंटेंट बनाओगे तो वहाँ पे रिपोर्ट होगा और फिर उस पे तो एक्शन लेगा Facebook. बाकी Facebook कहीं से भी आपको ये मना नहीं किया है कि एआई जनरेट कंटेंट आप क्रिएट करोगे तो मोनेटाइज नहीं होगा। अभी तक मेरा research यही कहता है। आप लोगों का क्या सोच विचार है जरूर comment सेक्शन में comment करके बताना। मिलता हूं अगले वीडियो के साथ, तब तक आप लोग खुश रहो, आबाद रहो और मैं प्रोग्राम करो दोस्तों, बाय।